Hello friends, Deepa new arts club में आपका स्वागत है। आज हम आपको एक मीटर से भी कम कपड़े में designer kurti banana bataenge, वो भी Apple cut. तो देखिए यहाँ पे हम इसकी चौड़ाई देख लेते हैं। तो हमने लंबाई में फोल्ड किया है। तो देखिए इसकी चौड़ाई छत्तीस इंच और इसकी लंबाई हम देखेंगे तो लंबाई इसकी है फोर्टी इंच, यानी कि चालीस इंच। तो फ्रेंड्स हम चालीस इंच जो है उसमें से फोल्ड करेंगे फोर फोल्ड, क्योंकि उस साइड में हमारा पूरा चेस्ट और हिप का सब साइज़ आ जाएगा। तो देखिए आपको ऐसे ही कपड़े ले लेने हैं। उसके बाद ऐसे टू फोल्ड करना है, फिर टू फोल्ड और करना है। तो हमने टू फोल्ड कर लिया है, अब हमने फोर फोल्ड कर लिया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो आपको भी ऐसे ही जैसे आम कुर्ती जैसे फोल्ड करते हैं, आप इसको भी फोल्ड कर लेंगे। उसके बाद अपना माप जो भी है आपका उस हिसाब से कटिंग करेंगे। तो देखिए अब यहाँ पे हम फोल्ड कर लिए हैं। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे नाप के दिखाएंगे हम। तो यहाँ पे पहले हम साढ़े छः इंच छः इंच पे शोल्डर लेंगे। तो हमने छः इंच शोल्डर रखा है और हमने आर्म होल साढ़े छः इंच का रखा है। तो आपका जो भी साइज़ हो आप उस हिसाब से कटिंग करें। तो मेरा मीडियम साइज़ है, इसलिए हमारा एक मीटर से कम कपड़े में आ जाएगा, कुर्ती हो जाएगी। तो आप एक मीटर कपड़ा ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम तीन इंच पे गले का निशान लगाएंगे। गले की लंबाई हमने छः इंच रखी है आगे की। तो यहाँ पे भी हम तीन इंच पे इसको चार कोण का बना लेंगे बॉक्स की तरह। उसके बाद हम इसमें गोलाई में सेव देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब हम चेस्ट माप लेंगे। तो चेस्ट हमारा है थर्टी टू इंच, तो इसका हम आठ इंच लेंगे। और इसमें मैंने तो देखिए यहाँ पे साढ़े नौ इंच का है हमारा फोर फोल्ड, तो इसमें से हमारा डेढ़ इंच मार्जिन के लिए होगा। कमर का निशान लगाएंगे आप। तो आप कमर का निशान यहाँ से चेक कर सकते हैं, चौदह इंच या बारह इंच पे लगा सकते हैं। तो हम यहाँ से चौदह इंच पे लगाएंगे और यहाँ पे हम पूरा चेक कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे इक्कीस इंच या अट्ठारह इंच पे हिप का निशान लगाना है आपको। तो हम यहाँ पे अट्ठारह इंच पे एक निशान लगाएंगे और उन्नीस इंच पे एक निशान लगाएंगे और हम यहाँ चौदह इंच पे कमर का निशान लगाएंगे। तो हिप पे मैंने दो निशान लगाए, एक हमारा चाक जहाँ तक रहेगा, एक हम वहाँ से सिलाई रोक देंगे अट्ठारह इंच का, और नीचे मैंने एक इंच मार्जिन छोड़ दिया है, चौंतीस इंच पे निशान लगाया है। टोटल हमारा लंबाई है पैंतीस इंच कपड़े का। तो देखिए हमारा कमर है सात इंच यानी कि इक्कीस इंच और हमारा हिप है छत्तीस इंच। तो यहाँ पे हमने नौ इंच इसका लिया है और हम नौ इंच का ही नीचे का दामन भी लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए आपको भी ऐसे निशान लगा लेना है पूरा। तो मैंने यहाँ पे एक एक इंच का मार्जिन दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम पाइपिंग लगाएँगे, इसलिए हमने मार्जिन ज़्यादा नहीं लिया है। तो नीचे हम Apple cut kurti बना तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम हिप हिप दामन का भी दिखाते हैं। देखिए यहाँ पे नौ इंच है। तब यहाँ पे हमारा निशान सब लग गया है। बस हम यहाँ पे अब जो हमारा इतना मार्जिन छोड़े हैं हम यहाँ पे एक इंच का गुलाई देते हुए हम तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने आर्म होल में एक इंच और डेढ़ इंच का गुलाई दिया है। तो आप उसी हिसाब से दे सकते हैं। आपका जितना मतलब आर्म होल की गुलाई हो, ये अंदर की तरफ़ भी हम कुर्ती में कटिंग करते हैं। तो ये हमारी एप्पल कुर्ती है, हम इसमें स्लीव नहीं लगाएँगे, इसलिए हमें बराबर रखना है। बस थोड़ा सा हमें आगे की तरफ़ गुलाई देना है, ज़्यादा नहीं देना है। तो इसलिए हमने ऐसे स्लीव की कटिंग की है, आर्म होल की कटिंग की है। स्लीव नहीं लगाएँगे, हम यहाँ पे पाइपिंग लगाएँगे। तो तो देखिए यहाँ पे हम ऐसे ही गुलाई का निशान लगाते हुए यहाँ हम मिला लेंगे। फिर हम एक इंच से नीचे फिर ऐसे निशान लगाते हुए ले जाएँगे। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे थोड़ा सा ही मार्जिन लेना है, क्योंकि हम पाइपिंग लगाएँगे तो उसमें आधा इंच या एक इंच से कम ही जाता है। तो उस हिसाब से आपको मार्जिन रखना है। तो आपको ऐसे ही गुलाई में सारा निशान लगा लेनी है। तो यहाँ पे मैंने मार्जिन के लिए उतना ही कपड़ा छोड़ा है जितना हमारा पाइपिंग में जा सके। तो आप अलग से कपड़ा कट भी कर सकते हैं। तो देखिए हमने निशान लगा लिया है, अब इसकी ऐसे ही सेम कटिंग कर लेंगे। तो देखिए हमने जो निशान लगाया है मार्जिन के लिए उसी से कटिंग करेंगे। अब आपको पूरा ऐसे ही सूट की कटिंग कर लेना है। तो फ्रेंड्स अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारी वीडियो पहले देखने के लिए बेल आइकन को क्लिक करिए। अगर आपको कोई भी दिक्कत आए तो कमेंट करके ज़रूर पूछिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने यहाँ तक, यहाँ पे हम एक कट लगा देंगे ताकि ये हमारा पता चल जाएगा कि यहाँ से हमें हिप है, यहाँ पे हमें सिलाई रोकनी है। अब यहाँ से आर्म होल की कटिंग कर ली हमने और हमने सारी कटिंग कर ली, सिर्फ गले की कटिंग बाकी है। तो हम यहाँ से बैक पार्ट को तो देखिए यहाँ पे हमने अलग कर लिया है। अब फ्रंट पार्ट के हम गले की कटिंग कर लेंगे और आर्म होल की कटिंग कर लेंगे, फिर हमारी कटिंग कंप्लीट हो जाएगी। फिर हम बैक साइड का पार्ट लेंगे और उसमें भी गले की कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने तीन इंच का रखा है सिर्फ। तो यहाँ हम बीच में हम एक इधर से हम दो इंच पे निशान लगाएँगे। तो आपका शोल्डर जिस हिसाब से हो उस हिसाब से निशान लगाएँ। तो आपको स्ट्रेट ऐसे पूरा नीचे तक कुर्ती तक निशान लगानी है। इसमें हम डिज़ाइन बनाएँगे, तो आपको ये एकदम ध्यान रखना है।
तो हमारा बंद भाग आगे की तरफ़ है तो आपको इस हिसाब से यहाँ पे निशान लगाते हुए हम पूरा कुर्ती पे यहाँ नीचे तक निशान लगा लेंगे और नीचे तक हम डिजाइन डालेंगे। तो देखिए हमने निशान लगा लिया है। अब आपको भी ऐसे निशान लगानी है, फिर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स पहले हम गले की कटिंग करेंगे, उसके बाद हम आपको कटिंग करके दिखाएँगे। तो यहाँ पे हम गले की कटिंग कर लेते हैं ताकि हमारा फ्रेंड्स हम इसलिए कटिंग नहीं करें, हमारा पार्ट इधर उधर हो जाएगा। तो पहले हम गला की कटिंग कर लेंगे, बैक साइड का पूरा कटिंग कर लेंगे, फिर लास्ट में इसकी पार्ट अलग करेंगे जहाँ पे हम डिज़ाइन बनाएँगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने कटिंग कर लिया है। अब बैक पार्ट को लेंगे और वहाँ पे हम गले की कटिंग करेंगे। तो हमें ऐसे ही ऊपर की तरफ रख देना है, नीचे की तरफ करके। तो दो इंच जितना आपको गला बड़ा रखना है आप उस हिसाब से इंच टेप से नाप के काट लीजिए, या फिर सूट को ऐसे नीचे थोड़ा खिसका के रख दीजिए, फिर गुलाई भी बन जाएगी। तो यहाँ पे हमने दो इंच ऊपर छोड़ा है, तो यानी कि ये हम आठ इंच की गला रखेंगे। देखिए यहाँ पे आठ इंच आ रहा है, तो आठ इंच का हम गले की कटिंग कर लेंगे बैक साइड की। तो आपको सेम ऐसे ही कटिंग कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हमने इसकी कटिंग कर ली है, हमने फ्रंट पार्ट की भी कटिंग कर ली है। आर्म होल की हल्की सी गुलाई देंगे। यहाँ पे हमने ज़्यादा आर्म होल की गुलाई नहीं दी है क्योंकि ये हमारी पाइपिंग वाली होगी, तो इसमें स्लीव नहीं लगेगा तो खिंचाव नहीं आएगा। अब यहाँ पे हमने जो ये निशान लगाया था इसको हम कट करके अलग कर लेंगे और उसके बाद हमें एक कलर का कपड़ा और चाहिए। तो आपका कपड़ा जिस हिसाब जिस कलर का हो उस हिसाब से मैचिंग कलर ले लीजिए ताकि उस पर वो कलर खिले। तो यहाँ पे हम हल्का ग्रीन कलर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने ये कपड़ा लिया है, तो ये ऑरेम में है, तो आपको ऑरेम में ही लेना है क्योंकि हम पाइपिंग चारों तरफ लगाएंगे अपने दामन में, गले में भी पाइपिंग रहेगी और आर्म होल में भी पाइपिंग रहेगी। तो इसलिए हम यहाँ पे डेढ़ इंच या आपका मतलब जितने में पाइपिंग होता हो डेढ़ इंच दो इंच, तो हम यहाँ पे सिंगल पाइपिंग बनाएंगे। तो इसलिए हमने डेढ़ इंच कपड़ा रखा है और इसको हमने ऐसे कट कर लिया है। तो आपको ऐसे बहुत सारे पाइपिंग कट कर लेने हैं। उसके बाद आपको डिज़ाइन के लिए छोटे-छोटे टुकड़े कट करने हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने पाइपिंग को ऐसे ही कट कर लिया है। तो यहाँ पे हमें पाइपिंग की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, तो आप इस हिसाब से आप और भी सारे जितने आपकी कुर्ती में लगेगी पाइपिंग कट कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे हम बताते हैं, तो ये हम गुलाई में जो है सब पाइपिंग लगाएंगे और गले में भी पाइपिंग लगाएंगे। तो यहाँ पे अब हम छोटे जो कपड़े लिए अभी भी और भी है, तो इस कलर का कपड़ा लेके आपको, तो आपका कलर जिस हिसाब से है उस हिसाब से कुर्ती बना सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इसी कलर का बनाएं, बस मैचिंग के लिए कलर चाहिए। तो यहाँ पे हम नीचे से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हम ये डबल हमने कपड़ा लिया है। तो यहाँ पे तीन इंच लंबाई, तीन इंच चौड़ाई का हम छोटे छोटे टुकड़े कट करेंगे, जिससे हम डिज़ाइन बनाएँगे। तो हमने जो कट किया है फ्रंट पार्ट पे, उसमें हमारा डिज़ाइन लगेगा। तो यहाँ पे हमें ऐसे ही कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे हमने जो कपड़ा कट किया है, यहाँ पे ऐसे हम रख लेंगे इसको। उसके बाद हम इसकी चौड़ाई भी तीन इंच रखेंगे। तो तीन इंच पे निशान लगाते हुए हम कपड़े को छोटे छोटे कट करते हुए चले जाएँगे। तो देखा फ्रेंड्स, हमने ऐसे ही कट कर लिया है पूरा। तो आपके डिज़ाइन में जितना लंबाई सूट का हो उस हिसाब से कट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम तो फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट video में इसकी स्टिचिंग बताएँगे। तो अगर ये video आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, subscribe करें, कमेंट करके ज़रूर बताएँ कैसा लगा। Thank you.